नमस्कार साथियों, आप सबका gaamram में स्वागत है। और एक जो हम आज समाचार लेके आए हैं वो कुरुक्षेत्र जो जिला है हमारा, उसमें बारना गांव का है। बड़ा दुखद समाचार है। एक भाई जिसका नाम विक्की सिंह है, अपने सपने पूरे करने के लिए विदेश में जाता है और विदेश में किस प्रकार से जाता है, विदेश में किसी एजेंटों के हाथ चढ़ करके वो अपने परिवार की पूरी संपत्ति उन एजेंटों को दे देता है और आखिर में जो सपने लेकर के वो गया था वहाँ से वो जिंदा लौट करके नहीं आता है। ये एक विक्की सिंह की कहानी नहीं है। आज हरियाणा में अनेकों ऐसे नौजवान हैं जिनकी सपना है, जिनकी मंशा है कि हम विदेश में जाएं और अनगिनत पैसे कमाएं, लेकिन ये पैसे कभी-कभी हमारे सपनों को चूर करते हैं, हमारे परिवार के सपनों को चूर कर देते हैं। तो आपने खूब सोशल मीडिया पे, यूट्यूब के माध्यम से, न्यूज़ चैनलों के माध्यम से आपने सुना कि विक्की सिंह जो कुरुक्षेत्रा के बारना गांव का था, लौट करके वापस नहीं आता है। और कहीं-कहीं तो ये भी समाचार आ रहा है कि उसकी तुर्की में मृत्यु हुई है और वहाँ उनकी अब उसकी मृत्यु कैसे हुई है, क्या कारण रहे हैं, बीमार था या किसी ने मार दिया, और यहाँ तक समाचार आ रहा है कि उसके जो अंग हैं वो भी बेच दिए गए हैं। जो दो नंबर के रास्ते से विदेशों में जाते हैं जो बच्चे, उनके साथ अधिकतर बच्चों के साथ यही होता है। और दुर्भाग्य से विक्की सिंह का दुर्भाग्य इसमें और ज़्यादा रहा कि वो वहाँ से जिंदा वापस लौट के नहीं आ पाया। तो साथियों, आप में से जो भी युवा इस वीडियो को देख रहे हैं, अपने घर की, परिवार की सोचिए, अगर आप मेहनत कर सकते हो तो वो आप हरियाणा में या अपने इस देश में रहकर कर भी कामयाब हो सकते हो। जो आपके सपने हैं वो यहीं पे पूरे हो सकते हैं। जिस परिवार से एक नौजवान चला जाता है उस परिवार का क्या हाल होता है। आज उसके माँ, भाई और जो पिता है उनकी रो रो के बुरी हालत हो रखी है, कोई कुछ उनको दिख नहीं रहा है। और यहाँ तक बात हो रही है कि उनका जो छोटा भाई है वो किसी दुकान पे काम करता है और वहाँ से भी उन्होंने साढ़े चार के साढ़े चार लाख के आसपास पैसे उठाए हैं इस बात के बदले में कि वो जो छोटा भाई है उसका, वो लगातार तब तक उस दुकान पे काम करेगा जब तक कि वो पैसे उतर नहीं जाते हैं। आज जब जैसे ही उस परिवार को विक्की सिंह का शव मिला, शव भी कोई आसानी से नहीं मिला, इसमें हम बहुत धन्यवाद और साधुवाद देंगे करमू desi_paterkar को, जिन्होंने इस मुहिम को उठाया और लोगों को उनकी उस परिवार की मदद करने के लिए आह्वान किया। लोगों ने भी खूब मन खोल के परिवार की मदद की, अकाउंट नंबर के माध्यम से उनके अकाउंट में पैसे आए और साढ़े छः लाख रुपए लगे, तब जाकर के विक्की सिंह का शव है उस परिवार को मिला। उसके बाद उस परिवार ने उस शव को लेकर के जो लोग थे, जो एजेंट थे, जिन्होंने फर्जी तरीके से इस परिवार से पैसे ऐंठ करके विक्की सिंह को विदेश जाने के जो सपने दिखाए थे या दो नंबर से विदेश भेजने की जो उन्होंने तैयारी की थी, उनके खिलाफ जान से मारने का, उनके खिलाफ धोखाधड़ी करने का, उनके खिलाफ हर प्रकार से वो सारे मुकदमे उन्होंने दर्ज करवाए हैं, जिनसे कि उनकी जो ये इस प्रकार से जो घटना है वो और किसी बच्चों के साथ ना हो। तो प्रशासन ने भी और उस वहाँ जो मौजूदा हालात थे, जहाँ परिवार ने रोड जाम कर रखा था, वहाँ पर विधायक के जो बेटे हैं वो पहुँचे। विधायक की जो तबीयत है वो ख़राब थी और उन्होंने उस परिवार को और पूरा प्रशासन था, उन्होंने आश्वासन दिया कि जो उस परिवार की मांगे हैं, जो उस परिवार का जो दुख है, जो जिन्होंने उनके साथ दगेबाजी की है, परिवार को लूट लिया, बड़े पैमाने पे एक बड़ी जो रकम है वो भी उस परिवार से जो एजेंट थे उन्होंने ली है, वो भी उनको वापस हो, ताकि जो उनका छोटा भाई है जिसको साढ़े चार लाख रुपए में हम ये कहेंगे कि गिरवी रखा हुआ है, उसको भी वापस वो पैसे दे करके वो अपना कोई और काम धंधा कर पाए। तो आप सबसे मैं अपील करूंगा और ख़ास करके हमारे युवा साथियों से मैं अपील मैं अपील करूंगा कि विदेश जाने का इस प्रकार से शॉर्टकट ना अपनाएं। आप मेहनत कीजिए, आईलेट्स वगैरह क्लियर कीजिए और अपनी मेहनत के बूते पे आप बिल्कुल फेयर तरीके से विदेश में जाइए, ताकि आप खुद सुरक्षित रहें और आपका पूरा परिवार सुरक्षित रहे। अभी इतना ही, और किसी मुद्दे के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।